तो देखो दोस्तों, आज हम फिर से आ चुके हैं वो ही पेड़ के सामने जहाँ पे हमें लगातार कुछ दिनों से खिलौना मिलता ही जा रहा था। तो दोस्तों देखना है आज हमें इस पेड़ में क्या-क्या खिलौने मिलते हैं। ठीक है दोस्तों, बने रहो, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों देख ही सकते हो पेड़ में आज कोई भी तरह का खिलौना नहीं रखा गया है। कल हमें यहाँ पे खिलौना मिला था, यहाँ पे भी आज खिलौना नहीं दिख रहा है हमें। तो इसका मतलब दोस्तों बहुत दिन के इच्छे थे यहाँ जाने का, ये जंगल के अंदर। तो दोस्तों आज हमारा शौक को पूरा कर लेते हैं। तो चलो आगे बढ़ो हमारे साथ, वीडियो को एक लाइक कर देना। तो दोस्तों ये देखो हम जंगल के अंदर एंटर कर चुके हैं। तो देखना है आज हमें इस जंगल से खिलौना मिलता भी है या नहीं। जंगल तो बहुत घना है, अंदर जाने में थोड़ा डर भी लग रहा था, पर ये देखकर मेरा सारा डर चला गया। दोस्तों देखो ये वाला चीज़ देखने के लिए ही मैं बेसब्री से प्रतीक्षा कर रहा था। दोस्तों ये देखो, अरे भाई साहब कितना सुंदर सुंदर व्हील्स है इसके अंदर। देखो ये तो, ये देखो डंपर है, ये एक, ये क्या है, ये तो ट्रेन का पिक्चर दिया गया है, ये शायद ट्रेन का पार्ट हो सकता है। और ये देखो दोस्तों ये कौन सा खिलौना का है पता नहीं दोस्तों, देख लो इसका कंडीशन तो मुझे बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा है दोस्तों। तो चलो इसे यहाँ पे रखते हैं और देखना है आगे हमारे लिए और क्या-क्या चीज़ वेट कर रहा है। तो बाकेट तो मिलना कंप्लीट हो चुका है, तो बाकेट को हम थोड़ा साइड में रखते हैं। ओके तो चलो मिलते हैं और भी खिलौनों के साथ। तो दोस्तों इसे कहाँ पे रखूँ, कहाँ पे रखूँ, थोड़ा सेफ जगह चाहिए रखने के लिए, यही हमें सेफ जगह दिख रहा है। तो चलो तो देखना है आगे हमारे लिए और क्या-क्या खिलौना है। पर मुझे तो कोई भी किसी तरह का खिलौना नज़र में आ रहा है दोस्तों। देखो आ गया, नज़र में ही नहीं आ रहा था कोई भी खिलौना। ये देखो ये खिलौना कहाँ पे रखा गया है, एक लग रहा है ना दोस्तों किसी पेड़ ने इसे पत्ते से ढक के रखा है। पर देखो हमने तो देख लिया, तो देख लिया तो दोस्तों इसे उठा लेते हैं। कौन सा खिलौना है देखो, ये तो C N G auto rickshaw है। पर auto rickshaw का कंडीशन देखो कितना ज़्यादा बढ़िया है। पर यहाँ पे इतना सारा टूटा फूटा पार्ट्स है कि मुझे देखकर लग रहा था कि ये auto rickshaw भी टूटा होगा। तो दोस्तों गुड न्यूज़ है कि ये auto rickshaw कहीं से भी कोई भी तरह का डैमेज नहीं है। तो चलो इसे हम बाकेट के अंदर ले लेते हैं। ठीक है, ये देखो बाकेट के अंदर ले लिया, बाकेट को लेकर ही हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलो बाकेट को हाथ में उठा लिया। ये देखो, ये देखो दोस्तों, दो दो खिलौना एक साथ एक ही पेड़ में टंगा हुआ है। तो चलो इसे रखते हैं और देखते हैं ये कौन सा खिलौना है भाई, किसे पहले उतारूं, ऊपर का खिलौनों का सबसे, अरे भाई साहब टूट गया। देखो ये देखो तोड़कर हाथ में आ चुका है। अरे भाई ये क्या था, ये तो ऑयल टैंक का truck था। देखो truck तो वहां पे अटका हुआ है, पर ऑयल टैंकर टूट के मेरे हाथ में आ चुका है। तो कोई बात नहीं, टूट गया तो क्या हुआ, हम जोड़ भी देंगे। अरे देखो इस TOY की वजह से ये वाला TOY नीचे गिर गया, गिरकर ये देखो यहाँ से टूट भी गया। तो दोस्तों ये कौन सा खिलौना है, यहाँ पे लिखा हुआ है पुलिस truck. तो दोस्तों पुलिस truck मेरे हाथ से गिरकर टूट गया दोस्तों, हाथ से नहीं गिरा, इसे निकालने में ये गिर गया दोस्तों। ये देखो इसका कंडीशन, इसका नीचे का व्हील गायब है, पर ये तो ठीक ठाक कंडीशन में था, पर गिर के टूट गया। तो कोनो बात नहीं, इसे रख देते हैं हम, इसे भी अटैच कर देंगे। तो इसे निकालना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। तो देखो दोस्तों अब निकल के आ चुका है ये वाला खिलौना, ये truck लिखा हुआ है, truck सुपर पावर। तो दोस्तों ये ऑयल टैंकर था, आप लोगों ने तो देखा ही होगा, इसके ऊपर ऑयल टैंक लगा हुआ था। देखो इसका नीचे से व्हील गायब है। तो दोस्तों इसे हम बाकेट के अंदर रखते हैं, ये देखो बाकेट के अंदर रख दिया। टोटल हमने तीन खिलौना कलेक्ट कर लिया, और भी खिलौना चाहिए तो ढूंढना पड़ेगा। तो दोस्तों ये देखो यार कितना सुंदर छोटा छोटा सा खिलौना, ये देखो कितना ज़्यादा प्यारा खिलौना है यहाँ पे। और ये देखो और एक खिलौना, तो देख ही सकते हो दोस्तों, देखो एक ही केले की पेड़ में दो दो खिलौना, बहुत बढ़िया। तो सबसे पहले ये नज़र में आया था, इसे ही हम आप लोगों को दिखाएंगे। तो देख लो दोस्तों ये एक छोटू सा प्यारा सा एक कार है, इसका कंडीशन देख लो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, कहीं से भी कोई भी पार्ट डैमेज या टूटा फूटा कोई व्हील गायब नहीं, सब कुछ बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में है। तो चलो इसे जाके हम कलेक्टिंग बाकेट के अंदर कलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, ये देखो कलेक्टिंग बाकेट के अंदर कलेक्ट कर लिया। और दोस्तों देख लो यहाँ पे, ये देखो ये तो एक साइकिल है, wow, yellow and green colour combination में एक साइकिल मिला है। देखो हैंडल में एक हेडलाइट भी दिया गया है रात में चलने के लिए, और ये देखो सपोर्टर व्हील बच्चे के लिए। तो दोस्तों ये देखो ये आप लोग भी चला पाओगे, क्योंकि ये साइकिल चलाओगे तो आप गिरोगे नहीं। अरे भाई अचानक ऊपर देखते ही क्या देखा आप लोगों ने, देखना चाहोगे? तो दोस्तों सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, उसके बाद आप लोगों को दिखाता हूँ मेरे आंखों के सामने क्या चल रहा है। तो देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। कर दिया? ओके दोस्तों अब देखने के लिए रेडी हो जाओ। ये देखो, देखो हर तरफ खिलौना, वो देखो वहां से शुरू करके ये देखो यहाँ पे एक खिलौना दिख रहा है, वहां पे तो मुझे दो दो खिलौना दिख रहा है। तो दोस्तों खिलौना अनलिमिटेड यहाँ पे है। तो चलो ये देख लो, ये तो आप लोगों को दिखा दिया, ये साइकिल है, बहुत ही बढ़िया कंडीशन में साइकिल है। तो चलो इसे बाकेट के अंदर सबसे पहले रख देते हैं, रख दिया। और दोस्तों अरे ये तो हमने नोटिस नहीं किया था, देखो कहाँ पे कॉर्नर पे खिलौना है, वो भी ग्रीन कलर का, कैसे दिखाई देता, पत्ते की कलर से बिल्कुल मिलता जुलता कलर है ना इसका। तो दोस्तों देखो यहाँ पे लिखा हुआ है डंपर, मतलब क्या हुआ दोस्तों, देखो डंपर एक तो बाकेट के अंदर हमें सबसे पहले दिखा था। ये देखो ये डंपर वाला tractor है, tractor का आगे का व्हील गायब है, पीछे से डंपर भी गायब है। ये देखकर ही पता चल गया कि ये डंपर वाला tractor है, क्योंकि इसका पीछे से डंपर ही गायब है। तो दोस्तों एक बढ़िया कंडीशन तो नहीं बोल पाएंगे, कुछ ख़राब कंडीशन भी नहीं बोल पाएंगे, सिमिलर कंडीशन है। तो चलो इसे जाके हम बाकेट के अंदर रख देते हैं। ये देखो बाकेट के अंदर इसे भी रख दिया। और दोस्तों यहाँ पे और भी खिलौना, तो सबसे पहले हम कॉर्नर वाला खिलौना से शुरू करते हैं, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ो हमारे साथ, देख लो दोस्तों यहाँ पे कौन सा खिलौना है। यहाँ से खाली लग रहा है, पर ये ये देखो दोस्तों ऐसा वाला लोगो तो हमने देखा हुआ है, शायद आप लोगों को याद आ रहा है क्या? ये वाला लोगो हमने कहाँ पे दिखा था? बाकेट के अंदर दिखा था। ये देखो दोस्तों एक ट्रेन इंजन है, ये देखो ट्रेन इंजन का ऊपर का पार्ट ही गायब था, वो वाला पार्ट ही बाकेट के अंदर है दोस्तों। ये देख लो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहा है देखने में। जस्ट इसका ऊपर का ये पार्ट लगने से देखना और भी ज़्यादा बढ़िया लगेगा, खास करके इसका स्माइल और आंखें की आप बताओ दोस्तों, बहुत मज़ा आ रहा है मुझे ये खिलौना मिलकर। तो चलो इसका कंडीशन तो बढ़िया ही है, जस्ट ऊपर का ये छत लगना बाकी है। तो चलो इसे भी जाके हम कलेक्टिंग बाकेट के अंदर कलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है दोस्तों। ये देखो कलेक्ट कर लिया कलेक्टिंग बाकेट के अंदर, कलेक्टिंग बाकेट लगभग फुल हो चुका है दोस्तों। और यहाँ पे और भी खिलौना दिख रहा है मुझे, ना जाने उसका साइज क्या होगा, इसमें आएगा भी या नहीं, तो देखने के लिए आगे बढ़ो। तो चलो ये देखो यहाँ पे और एक खिलौना हमें नज़र में आ गया था दोस्तों। ये देखो कहाँ पे रखा गया है, कितना ऊपर पे है। वाह दोस्तों ये तो एक truck है, कितना सुंदर truck है। देखो सिक्स व्हील वाला truck है, pink and green colour combination का एक truck मिला है मुझे। ये truck सच में बहुत पसंद आ रहा है दोस्तों। Green and pink colour combination में कितना ही ज़्यादा जच रहा है ये वाला truck. तो थोड़ा चला कर देख ला, देखो दोस्तों कितना बढ़िया इसका साउंड है, व्हील कैसे घूम रहा है देख ही सकते हो दोस्तों। ये देखो यहाँ पे एक साइलेंसर भी है, ये देखो फ्यूल टैंक, और इस साइड में देख लेते हैं एक बार, ये देखो सेम कॉम्बिनेशन इस साइड में भी है दोस्तों। यहाँ पे भी एक व्हाइट कलर का साइलेंसर दिया गया है, यहाँ पे भी एक ऑयल टैंक है, फ्यूल टैंक जो भी बोलो आप लोग। तो दोस्तों देख लो ये बहुत बढ़िया एक पावरफुल एक truck है, ये हमें मिला है पेड़ के ऊपर। तो चलो इसका कंडीशन तो देख ही लिया आप लोगों ने, बढ़िया है। तो चलो इसे बाकेट के अंदर रख दिया। और दोस्तों वहाँ दूर दो खिलौना दिख रहा है हमें, देखो यहाँ से तो एक दिख रहा है और एक हल्का हल्का सा दिख रहा है। तो चलो आगे बढ़कर देखना है वो कौन सा खिलौना है। तो ठीक है दोस्तों ये देखो यहाँ पे, अरे ये देखो यहाँ पे भी और एक खिलौना है। तो चलो दोस्तों फटाफट आप लोगों को दिखा देना है कि यहाँ पे तीन खिलौना है, कौन सा कौन सा खिलौना है। ये देखो कैसे लटका हुआ है, देखो ये केले के पत्ते के ऊपर। तो दोस्तों ये देखो ये है एक एक्सक्यूवेटर ऑरेंज कलर का, इसका आगे का व्हील गायब है। बाकी कंडीशन तो मुझे मस्त लग रहा है दोस्तों, कहीं पे भी कोई भी और डैमेज नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में है। तो चलो परफेक्ट कंडीशन में है तो इसे और भी परफेक्ट बना देंगे जस्ट इसका आगे का व्हील लगाकर, ठीक है दोस्तों। इसे जाके हम कलेक्टिंग बाकेट के अंदर छोड़ के आते हैं। देखो दोस्तों कलेक्टिंग बाकेट को एक काम करते हैं, हम यहाँ से उठाकर वहाँ पे ले जाते हैं क्योंकि बार बार आ जा नहीं सकते हैं दोस्तों। तो चलो यहाँ पे ही हम रखते हैं इसे कलेक्टिंग बाकेट को। और यहाँ पे देखो ये ऊपर लटका हुआ है एक खिलौना, तो इसे हमें देखना है ये कौन सा खिलौना है। तो देख लो दोस्तों ये है एक jcb, पर jcb का तो स्टीयरिंग तो टूट के ये लट लटक रहा है दोस्तों। ये देखो इसका नीचे से व्हील चेम्बर ही गायब है, पर ऐसा वाला एक व्हील चेम्बर बाकेट के अंदर हमें दिखा था, शायद jcb का भी हो सकता है। तो चलो बाद में ट्राई करेंगे, सबसे पहले इसे भी हम बाकेट के अंदर ही रख देते हैं। ये देखो बाकेट के अंदर रख दिया दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे मुझे और एक खिलौना मिला था, ये देखो, ये देखो, अरे वाह दोस्तों देखो एक मिनी tractor मिला है, वो भी ड्राइवर के साथ। ड्राइवर बैठ बैठा हुआ है देखो स्टेयरिंग पकड़कर, और इसका पीछे का दो व्हील ही खुला हुआ है। तो चलो जो भी हो परफेक्ट बना देंगे अगर इसका व्हील बाकेट के अंदर है तो। तो चलो इसे बाकेट के अंदर रख देते हैं और आसपास और एक बार देख लेते हैं कि और कुछ बचा हुआ है कि नहीं। ऊपर तो और कुछ नहीं है दोस्तों, आसपास भी कुछ नहीं दिख रहा है हमें, यहाँ पे भी कुछ नहीं है, यहाँ पे भी तो कुछ नहीं है, उस साइड में भी कुछ नहीं दिख रहा है, यहाँ पे भी नहीं, इस साइड में भी नहीं। वहाँ से तो हम एंटर किए थे, वहाँ पे हमें auto rickshaw मिला था, और कुछ नहीं है दोस्तों। इसका मतलब दोस्तों देखो बाकेट फुल हो चुका है। हमेशा याद रखना दोस्तों, बाकेट फुल होते ही हमें खिलौना मिलना बंद हो जाता है अचानक, ना जाने क्यों। तो दोस्तों इतना ही खिलौना आज मिला है, कम नहीं है दोस्तों। देखो बाकेट से ज़्यादा ही भरा हुआ है ये वाला खिलौना। बाकेट का बाउंड्री देखो यहाँ पे है और खिलौना देखो कितना ऊपर तक चला गया है। तो चलो दोस्तों इन सभी को लेकर attachment पॉइंट पे पहुंचते हैं। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। तो चलो मिलते हैं आप लोगों से attachment पॉइंट पे। ओके बाय। तो देखो दोस्तों हम पहुंच भी गए खिलौना लेकर एक सेफ प्लेस पे। यहाँ पे बैठ के ही हम सभी खिलौनों का attachment करने वाले हैं। तो दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ये देखो दोस्तों यहाँ पे आज हमें बहुत ही बढ़िया बढ़िया खिलौना मिला था, पर अच्छा वाला खिलौना आज मुझे लग रहा है जो कि बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में मिला था वो दो ही मिला है, बाकी सारे खिलौना टूट गया। क्योंकि दोस्तों ये भी खिलौना बढ़िया कंडीशन में ही था, पर नीचे से व्हील खुला हुआ था, इसे तो ठीक नहीं बोल पाएंगे। तो दोस्तों जो मेरे हाथ से टूटा है ज़रूर attachment करके आप लोगों को दिखाएंगे। ये देखो दोस्तों यहाँ पे और दो खिलौना है बाकेट के अंदर, ये देखो निकाल लिए, इसे यहाँ पे रख देते हैं और बाकेट को ऐसे सीधा कर लेते हैं, जिससे कि हमें attachment करने में भी आसानी हो, आप लोगों को देखने में भी आसानी हो। तो सबसे पहले attachment करेंगे ये वाला oiltanker truck को, ठीक है। तो oiltanker truck का क्या attachment करना है दोस्तों देख लो। यहाँ पे इसका हमें पीछे का टैंक सबसे पहले अटैच करना है। ये देखो एक सीढ़ी भी इसमें अटैच किया गया है, तो सीढ़ी समेत हमें अटैच करना है।
ये देखो यहाँ पे लॉक है दो, यहाँ पे दो लॉक है और इस यहाँ पे देखो छेद है दो, यहाँ पे दो छेद है। तो इसी छेद में जाके लॉक होगा। तो सबसे पहले हम इसे हटाते हैं थोड़े टाइम के लिए। ये देखो पीछे वाला पार्ट है, ये आगे वाला पार्ट है। तो दोस्तों यहाँ पे जस्ट सिंपली हमें बैठाना है और हल्के हल्के से प्रेस करना है। तो दोस्तों देखो प्रेस करते ये बिल्कुल परफेक्टली अटैच हो चुका है। इसे हम घुमा लिए। अब घुमा घुमाने से पहले दोस्तों और एक काम करना था हमें, ये वाला सीढ़ी को यहाँ पे अटैचमेंट करना था। ये देखो ऊपर दो छेद है, नीचे दो छेद है। सेम प्रोसेस से एक साथ चारों छेद में पकड़ना है और हल्के से दबाना है, देखो जिससे कि ये अटैच हो जाएगा। तो दोस्तों अटैच भी हो चुका है। अब इसका सिंपली हमें इसका नीचे का दो सेट व्हील अटैच कर देना है। तो दोस्तों देखो ये है इसका व्हील, हमें मिल चुका है इसका व्हील। यहाँ पे रख दिए, यहाँ पे भी रख दिए, एक साथ दोनों को प्रेस करेंगे बिल्कुल सिंपल ही अटैच हो जाएगा। तो दोस्तों देखो इतना सिंपल अटैचमेंट आप लोगों को कोई नहीं दिखाएगा। दोस्तों ऐसे ही मज़ेदार मज़ेदार वीडियो हम आज हर रोज़ आप लोगों के लिए लाते रहते हैं। दोस्तों सब्सक्राइब करके जुड़ जाओ, और भी मज़ा आने वाले हैं, ये हमारा गारंटी है। दोस्तों ये देखो आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट की तरफ, जो कि है हमारा ये सिटी पुलिस ट्रक। तो दोस्तों ये पुलिस ट्रक है, पुलिस ट्रक का ये वाला पार्ट गिरकर खुल चुका था, हम यहाँ पे ही अटैच कर देते हैं। ये देखो हल्के से प्रेस करते ये लॉक हो चुका है। तो दोस्तों ये कंप्लीट हुआ। अब इसका नीचे वाला व्हील हमें अटैच करना है। तो चलो इसका व्हील हम यहाँ पे अटैच कर दिए। ये देखो अटैच हो गया दोस्तों ये वाला व्हील और ये वाला सेम प्रोसेस से ही अटैच होगा। तो दोस्तों देख लो चार व्हील यहाँ पे लग चुका है, इसका दो और इसका दो। सेम ही TOY था दोस्तों, जस्ट ये पुलिस का काम में आता है और वो फ्यूल लेकर जाता है। तो चलो इसे भी अब हम साइड में ही रखेंगे। ये देखो साइड में रख दिया। तो दोस्तों दो खिलौना कंप्लीट हो चुका है। आते हैं हमारा नेक्स्ट खिलौना जो कि है हमारा jcb का व्हील चेम्बर अटैचमेंट करना है। तो ये jcb का है कि नहीं देखना है, हमें अभी तक पता नहीं कि ये इसका है कि नहीं। jcb का कंडीशन लगभग बढ़िया था, जस्ट इसका स्टेयरिंग यहाँ से टूटा हुआ था। तो दोस्तों देख लो ये इसी का ही पार्ट है, ये देखो जुड़ चुका है। इतना सिंपल अटैचमेंट था कि क्या बताऊँ आप लोगों को दोस्तों, एकदम चुटकी बजाते हुए ये अटैचमेंट हो चुका है। तो अटैचमेंट हो चुका है तो हम इसे भी साइड में रख देते हैं, क्योंकि इसका और कोई भी तरह का कोई भी काम बाकी नहीं है। तो चलो साइड में रख दिया। तो तीन खिलौना अटैचमेंट कर दिया दोस्तों। आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट की तरफ, जो कि होने वाला है ये वाला पार्ट किसमें लगेगा, ये वाला पार्ट लगेगा ये वाला ट्रेन इंजन में। तो दोस्तों ये वाला ट्रेन इंजन का ऊपर का छत हमें जस्ट लगाना है। ये है इसका फ्रंट साइड, ये है इसका बैक साइड। ये देखो यहाँ पे चार छेद दिया गया है यहाँ पे, और ये देखो यहाँ पे एक दो तीन चार, चार लॉक है। जस्ट सिंपल यहाँ पे रखो और हल्के से प्रेस कर दो। तो देखो दोस्तों सिंपल अटैचमेंट था, सिंपल तरीके से ही अटैच कर दिया। पर मुझे लग रहा है दोस्तों ये अटैचमेंट नहीं हुआ है। तो अटैचमेंट होना तो चाहिए था, पर क्यों नहीं हुआ मुझे ये देखना है। तो दोस्तों ये सही तरीके से लगाने के लिए थोड़ा पेशेंस रखिए, आप लोगों को देखने को मिलेगा, ज़रूर मिलेगा। ये ठीक तरीके से ये अटैचमेंट हो जाएगा। ये देखो दोस्तों, ये लगभग हो चुका है पर फिर भी खुल रहा है। क्या बात है दोस्तों, ये देखो अब हो चुका है। तो दोस्तों सिंपल प्रोसेस था पर थोड़ा टाइम लगा, इस वजह से सॉरी, क्योंकि दोस्तों हम जो काम करते हैं बिल्कुल परफेक्ट तरीके से करते हैं, कोई भी काम अधूरा नहीं छोड़ते हैं। दोस्तों देखो चार खिलौना कंप्लीट हो चुका है। अब आते हैं ये वाला पार्ट की तरफ। ये वाला पार्ट कौन सा खिलौना में अटैचमेंट होने वाला है आप लोगों को तो शायद पता ही होगा दोस्तों। ये देखो ये वाला डंपर वाला tractor में ये वाला पार्ट अटैच होने वाला है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे चार छेद दिया गया है और यहाँ पे चार लॉक है। ये देखो चार लॉक। तो दोस्तों ये वाला पार्ट को ऐसे घुमाकर यहाँ पे रख देना है और हल्के हल्के से मिडिल में जस्ट प्रेस करो। देखो बिल्कुल सही तरीके से ये जुड़ जाएगा। देखो दोस्तों जुड़ भी तो चुका है। अब जस्ट इसका आगे का व्हील ढूंढना है हमें। इसका व्हील भी देखो यहाँ पे मिल चुका है। ये देखो इसका व्हील मिल चुका है। यहाँ पे जस्ट सिंपल प्रोसेस है। यहाँ पे ये देखो अटैच हो चुका है दोस्तों। अब अटैच हो चुका है तो दोस्तों यहाँ पे हम <clears throat> ये देखो ये वाला व्हील भी हम अटैच कर दिए। तो दोस्तों बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में आ चुका है हमारा ये डंपर वाला tractor. इसे भी हम अब साइड में रखेंगे। ये देखो साइड में रख दिया। तो दोस्तों देख लो यहाँ पे टोटल हमारा पांच खिलौना अटैचमेंट हो चुका है। आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट की तरफ, जो कि है हमारा ये एक्सक्यूवेटर का attachment. एक्सक्यूवेटर का attachment होने वाला है दोस्तों। इसका आगे का दो व्हील, ये देखो इसका आगे का दो व्हील हमें मिल चुका है। ये सेम व्हील है इसका। तो दोस्तों यहाँ से डालना है, दूसरी साइड से जस्ट निकालना है। ये देखो निकाल लिए। अब यहाँ पे जस्ट इसका व्हील डाल देना है। तो दोस्तों व्हील को डाल दिए, देखो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से ये अटैच भी हो चुका है। अब हम इसे साइड में ही रखेंगे। ये देखो ये jcb के पास रखते हैं। तो दोस्तों देख लो यहाँ पे हमारा टोटल छः खिलौना attachment हो चुका है। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट attachment, जो कि है हमारा ये आखिरी वाला attachment. ये है हमारा मिनी tractor. तो दोस्तों मिनी tractor का क्या attachment होने वाला है, ये देखो ये वाला दो व्हील हमें ये रॉड में अटैच करना है। तो दोस्तों ये देखो ये रॉड को हम ये देखो एक व्हील यहाँ से अटैच कर दिए। अब जस्ट घुमा लेना है। ये देखो घुमा लिया और देखो दोस्तों यहाँ पे भी हम अटैच कर दिए। तो दोस्तों देख लिया कितना सिंपल प्रोसेस था अटैच करने का। तो ये भी कंप्लीट हो चुका है, तो हम इसे भी साइड में रख देंगे। और देखो दोस्तों यहाँ पे हमारा चार खिलौना था बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में। सबसे पहले इसे दिखाते हैं छोटू वाला खिलौना, ये तो बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में था ही, इसे इसके अंदर ही रख देते हैं दोस्तों, जगह बचेगा। ये देखो दोस्तों ये है हमारा truck, ये तो बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में था, इसे भी हम सामने रख देते हैं। ये देखो ये है हमारा auto rickshaw, ये भी बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में था, इसे भी हम सामने रख देते हैं। और देखो ये साइकिल, ये भी बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में ही था। तो दोस्तों देखो आज का खिलौनों का कलेक्शन कितना बढ़िया लग रहा है, ये बाकेट है आज का। तो दोस्तों ऐसे ही मज़ेदार तरीके से हम हर रोज़ आप लोगों के लिए नए नए जंगल में जाते हैं, खिलौना ढूंढते हैं और आप लोगों के लिए इतना कुछ लेकर आते हैं और टूटा फूटा खिलौनों को भी जोड़ते हैं। देख लो कौन आ चुका है आखिरी टाइम में, ये हमारे पास आ चुके हैं हमें ढूंढते ढूंढते। तो दोस्तों ये जाएगा इसकी जगह में, इससे इसकी जगह में जाने देते हैं। तो दोस्तों मिलेंगे आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।